अब हम ये देखते हैं कि हमने सिनेरियो के अंदर यूनिक की को आइडेंटिफाई कैसे करना है और दूसरा कॉन्सेप्ट कि why we need a unique key, ऐसी क्या सिनेरियो होगी या ऐसी क्या रिक्वायरमेंट होगी जिसके अंदर हमें यूनिक की को आइडेंटिफाई करने की जरूरत पेश आएगी। अगेन जो प्राइमरी की है वो लाजमन होनी चाहिए टेबल के अंदर, लेकिन जो यूनिक की है वो हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती। तो the heart of database design is not again a unique key, the heart is a primary key. लेकिन अगर ऐसा डाटा या ऐसा कॉलम हमारे पास मौजूद है जो कि यूनिक की के, के जो फीचर्स हैं या जो उसके एट्रीब्यूट्स हैं उसको फुलफिल करता है, यानी उसके रिक्वायरमेंट को फुलफिल करता है, तो we should know कि यूनिक की क्या होती है और, और किस तरह के एट्रीब्यूट को हमने यूनिक की बनाना है। अगेन जो हमारा सिनेरियो था उसी सिनेरियो के मैंने एंटिटीज और एट्रीब्यूट दोबारा लिखे हैं विद सम ऑब्वियसली डिफरेंस। अच्छा, अब यहाँ पे हमारा जो पहली एंटिटी थी वो थी बिल्डिंग। बिल्डिंग के अंदर वही B name, address, phone number. अब मैंने यहाँ पे एक नया कॉलम इंट्रोड्यूस कराया, वो है एनटीएन नंबर। अमूमन हर बिल्डिंग या जो भी घर होता है या जो भी जो भी कमर्शियल घर होता है या जो कमर्शियल बिल्डिंग है उसका नेशनल टैक्स नंबर होता है। अब जो एनटीएन है, नेशनल टैक्स नंबर, वो अगर तो बिल्डिंग का है तो वो यूनिक होगा। अगर बिल्डिंग का, अगर बिल्डिंग एक टैक्स पे करती है तो उसका एनटीएन नंबर होगा, अगर होगा तो वो यूनिक होगा। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि जो बिल्डिंग है वो कमर्शियल बिल्डिंग ना हो, वो रेजिडेंशियल बिल्डिंग हो, तो रेजिडेंशियल बिल्डिंग का एनटीएन नहीं होगा। तो इन that case जो यूनिक की है उसके दो एट्रीब्यूट मैंने बताए थे आपको कि एक तो वैल्यू यूनिक होगी और दूसरी उसके अंदर नल वैल्यू आ सकती है। अब जो एनटीएन है ये दोनों फीचर्स को फुलफिल करता है कि अगर तो बिल्डिंग कमर्शियल है तो एनटीएन के अंदर वैल्यू आ जाएगी, और ऐसा नहीं हो सकता कि दो बिल्डिंग का एनटीएन नंबर सेम हो, तो यूनिकनेस वाली चीज हमने इंश्योर कर ली। दूसरा कि हो सकता है वैल्यू नहीं भी हो। जब हम ये कह रहे हैं कि unique key can contain a null value, तो इसका मतलब इनडायरेक्टली ये है कि हम कह रहे हैं कि हमें वैल्यू नहीं पता, यानी ऐसा हो सकता है कि वैल्यू नहीं भी हो। तो जो एनटीएन है वो उसके अंदर वैल्यू नहीं भी हो सकती। फॉर एग्जाम्पल एक कोई हमारी बिल्डिंग है वो वो टैक्स नहीं पे करती फॉर एग्जाम्पल, तो उसका एनटीएन नंबर नहीं होगा, लेकिन उसका नेम जरूर होगा, उसका एड्रेस जरूर होगा, उसका उसका फोन नंबर जरूर होगा। तो जो एनटीएन है अगर तो होगा तो यूनिक होगा, नहीं होगा तो it can contain a null value. तो ये हमारी यूनिक की की जो दो रिक्वायरमेंट थी उसको पूरा फुलफिल कर रहा है। अगेन मैंने आपको बोला था कि हर टेबल के अंदर जरूरी नहीं है कि यूनिक की फोर्सफुली डालनी है, क्योंकि क्योंकि हमने यूनिक की पढ़ ली तो अब यूनिक की को हमने यूज भी करना है, ऐसी कोई चीज नहीं है। अब जो फॉर एग्जांपल अपार्टमेंट है, अपार्टमेंट के केस में I don't need a requirement, या मुझे कोई ऐसी सिनेरियो नहीं समझ आ रहा या अभी तक समझ नहीं आ रहा जिसमें मैं कहूँ कि इसके अंदर यूनिक की हो सकती है, मैं नहीं डालना चाह रहा क्योंकि जो कवर्ड एरिया वो रिपीट हो सकता है और वैल्यू उसकी होगी, मल्टीपल अपार्टमेंट का कवर एरिया सेम हो सकता है। Same is true with status, यानी दो फॉर एग्जांपल अपार्टमेंट हो सकते हैं जो कि रेंटेड हो, तो इसके अंदर यूनिक की की पहले ही रिक्वायरमेंट फेल हो जाएगी यूनिकनेस वाली। तो मैंने कोई इसके अंदर आ, मैंने नहीं बनाया यूनिक की, लेकिन again again don't take these words as it is, यानी ये कोई फिक्स नहीं है कि आप कहें इसका आंसर यही है, ऐसा नहीं है। You guys can find some attributes जो कि यूनिक ही हो और मैं स्किप कर गया, ऐसा बिल्कुल हो सकता है। अगेन अब जो कस्टमर का टेबल है, कस्टमर के टेबल के अंदर मैंने अब यहाँ पे दो एट्रीब्यूट्स नए ऐड किए, एक CNIC और एक ईमेल। अगेन अब देखते हैं कि हम इस पे लिटमस टेस्ट लगाते हैं यूनिक की का। CNIC फॉर एग्जांपल जो हमारा नेशनल आईडी कार्ड है, अब ऐसा हो सकता है कि किसी किसी कस्टमर ने CNIC ना बनवाया हो, तो हम ये बिल्कुल नहीं कहेंगे कि क्योंकि इसका CNIC नहीं है तो हम इसको कस्टमर नहीं बनाएंगे, या उसको अपना CNIC फॉर एग्जांपल अभी याद नहीं है तो at the time of entering the data हम उसे कहेंगे तुम्हारा डाटा हम उस वक्त तक एंटर नहीं करेंगे जब तक तुम हमें CNIC नंबर नहीं दोगे। ऐसा नहीं हो सकता। हो सकता है वो कहे कि मैं आपको CNIC नंबर आपको दो दिन बाद दे दूंगा, या मुझे अभी याद नहीं है लेकिन मुझे अपार्टमेंट तो रेंट करने दो। तो CNIC के अंदर वैल्यू अगर तो होगी तो यूनिक होगी, अगर नहीं होगी तो it can be null value. Same is true with email. अच्छा, ईमेल अमूमन हम लोग मिक्स कर देते हैं कि यार ये यूनिक कैसे होगी। दुनिया में email addresses are unique identity of a particular user, यानी दो यूजर्स की ईमेल आईडी सेम नहीं हो सकती अनलेस एंड शेयर की हो। यानी दो बंदे सेम ईमेल आईडी आपको लिखवा सकते हैं अगर दोनों ने एक ईमेल आईडी को शेयर किया हुआ है, वरना जो ईमेल आईडी है वो आपकी एक यूनिक आइडेंटिटी है। ठीक है, तो अगेन अगर ईमेल आईडी होगी तो यूनिक होगी, नहीं होगी तो it will contain a null value. तो हम जब डाटा इंसर्ट कर रहे होंगे, हम सिवाय CID के जो कि प्राइमरी की है, बाकी तमाम कॉलम्स को हम लोग नल छोड़ सकते हैं। लेकिन CNIC और ईमेल के ऊपर एडिशनल रिस्ट्रिक्शन ये है कि अगर तो इसमें वैल्यू होगी तो वो यूनिक होगी, अगर नहीं होगी तो वो नल होगी। तो यूनिकनेस और नल वैल्यू का रूल यहाँ पे बिल्कुल अप्लाई होता है जो कि हमारी यूनिकनेस को इंश्योर कर रहा है। तो ये बेसिकली दो कॉलम है जिसके अंदर मैंने यूनिक जो की है उसको मैंने आइडेंटिफाई किया और आपके सामने यहाँ पे डिस्कस कर लिया।